कोटा एजुकेशनल इंस्टिट्यूट्स और चंबल नदी का सहर आज हम इसी सहर के हेंगिंग ब्रिज के बारे में बात करने वाले हैं जो की चंबल रिवर के उपर बना हुआ है और इसे चंबल ब्रिज भी कहते हैं कि नास्तावानी हो गया रास्ते में जा रहे थे गड़ा रही है मादे मंदिर है अब एक कमाल की चीज आने वाली है एंगिंग ब्रिज जो की चंबल रिवर की उपर बनाया है तो अभी आने तो दिखाता हूं अगर आपको एंगिंग ब्रिज गूमना है और सेल पीकल से और तो टोल देना पड़ेगा तो टोल क्रॉस करके यह एंगिंग ब्रिज है सामने दिख रहा होगा वीडियो में आपको अपना टोल कड़ा है उसके बाद सीधा हुई पहुंच रहे है अपना अपना दिख रहा होगा सिविल इंजिनेरिंग का परफेक्ट एक्जामपल है ना कि अगरे आख रहे हैं सिविल इंजिनेर ऑफेक्ट राज़स्तान का इसाइज पहला है यह तो कहने गाविज़ कोटा में जो क्वर्मेंट ने डव्लपमेंट और चीजे की ना अगा। कोटा हेंगिंग ब्रिज जिसे केवल इस्टे ब्रिज के नाम से भी जानते हैं इस ब्रिज की जो लंबा ही है वो करीब डेड़ किलो मीटर है और जो इसमें मैं इस्पान है उसकी लेंथ साड़े तीन सो मीटर है इस ब्रिज का कंस्ट्रक्शन येर 2006 में स्टार्ट हुआ था और 17 में इसका इन्योगरिशन हुआ था बाकी लोगों के लिए आने जाने के लिए इसको आपन किया गया था ये एक बेस्ट एक्जामपल है सिवल इंजिनेरिंग का और ये जो ब्रिज है इसमें जो इस्पान बनाया गया है ये इस ब्रिज को मजबूती देता है उसके लाबा यहां आने जाने वाले लोग रुक के फोटो अगरा क्लिक नहीं कर सकते हैं गार्ड वगरा से पोटिगा काफी सांदार चीज है फोटो सूट वगरा ज्यादा ना करें रोड पे तो ज्यादा ठीक रहेगा अब भी पांच मुनट से जादा यहां रुके नहीं है रवाना हो रहे हैं आगे इतरब बढ़ रहे हैं